बस वही इंतहा में पास हुए जो तेरे आसपास बैठे थे रात भी जब तुमारा फोन आया तुम हमारे ही पास बैठे थे रात भी जाहतों की जरा सी आहट पर दिल का दर्वाजा खोल सकता है इश्क ऐसी जबान है प्यारे जिसको गूंगा भी बोल सकता है चाहतों की जरा सी आहट पर दिल का दर्वाजा खोल सकता है इश्क ऐसी जबान है प्यारे जिसको गूंगा भी बोल सकता है शायरी का कमाल ये है कि दो लाइनों में ऐसी बात कह दी जाती है कि लिखने वाले अगर आएं तो उन दो लाइनों के एक शेर पर पूरी पूरी किताब लिख दें यही तो कमाल है शायरी का प्रोफिसर वसीम बरेलवी साहब यहां तश्रीव रखते हैं इनका एक शेर पूरी दुनिया के लिए मचले राह बनकर लोगों को राह दिखाता है कि कौन सी बात कहां कैसे कही जाती है यह सलीका हो तो हर बात सुनी जाती है इसी तरह से एक एक दो दो मिस्रों में बड़ी बात शायरों की अपनी आदत होती है आईए एक ऐसे शायर से आपकी मुलाकात कराता हूँ कि वो अपनी शायरी की दो मिस्रे दो मिस्रों का एक शेर जब वो कहते हैं तो वो किसी तरह से जैसे ही वो शेर उनके जबान से निकलता है जैसे ही वो शेर उनके कलम से बाहर आता है और उसके बाद वो सारी दुनिया तक सोशल मीडिया के जरीए पहुँच जाता है लोग ट्वीटर पर फिस्बुक पर इंस्टा पर या वाटसप पर जितने भी प्ले की बात है कि एक शायर जो आसान जबान में बात करता हो लेकिन लोगों के दिलों के जजबात को इस गहराई के साथ समझता हो कि आप बीती को जग बीती और जग बीती को आप बीती बना सकता हो ये कमाल है जराब फेहमी बनायूनी का मैं आप से गुजारिश करता हूं कि ताल तुमने नाराज होना छोड़ दिया, इतनी नाराजगी भी ठीक नहीं। शेर देखिए के जिसको हर वक्त देखता हूँ मैं, उसको बस एक बार देखा है। जिसको हर वक्त देखता हूँ मैं, उसको बस एक बार देखा है। और यह शेर देखिए बाद में सुना हूँआँ, पन्कुछ भूल लैँआँगा। एक शेर यह है के, अब तो मैं जो वी काम करता हूँ। अब तो मैं अब तो मैं जो भी काम करता हूँ वो तेरा इंतजार होता है और कोई नुकसान ही नहो तो फिर इश्क करने का फाइदा क्या है एक मतला और एक शेर वह के पूछ लेते वो बस मिजाज मेरा पूछ लेते वो बस मिजाज मेरा कितना आसान था इलाज मेरा मैं तो दीवाना हूँ खुदा जाने कौन करता है कामकाज मेरा मैं तो दीवाना हूँ खुदा जाने कौन करता है कामकाज मेरा और एक मतलब दो तिन शेर कि हम तेरे गम के पास बैठे थे अच्छा हम तेरे गम के पास बैठे थे दूसरे गम उडास बैठे थे वाँ कि हम तेरे गम के पास बैठे थे दूसरे गम मुदास बैठे थे बस वही इंतहा में पास हुए जो तेरे आसपास बैठे थे जो तेरे आसपास बैठे थे रात भी जब तुमारा फोन आया तुम हमारे ही पास बैठे थे रात भी जब तुम्हारा फोन आया तुम हमारे ही पास पैठे थे शुक्रिया शुक्रिया और ये गजल के जती शेर और देखिए कि ये जो आखों में मेरे पानी है ये जो आखों में मेरे पानी है तेरी आखों की महरवानी है ये जो आखों में मेरे पानी है तेरे आखों की महरबानी है वह एक मतल़ इसमें ये है कि सबसे मुश्किल तो वो कहानी है जो किसी को नहीं सुनानी है सबसे मुश्किल तो वो कहानी है जो किसी को नहीं सुनानी है एक मतला और दो तें शेवर देखिए कि इसलिए आ गया हूं कोने में इसलिए आ गया हूं कोने में आँखें शामिल नहीं थी रोने में इसलिए आ गया हूं कोने में आँखें शामिल नहीं थी रोने में मैंने उसको बचा लिया वरना मैंने उसको बचा लिया वरना डूब जाता मुझे डुबोने में मैंने उसको बचा लिया वरना डूब जाता मुझे डुबोने में आखिर में एक गजल के चार पाशे रोड़ इरशाद, वाँ, अच्छा बोशेर एक, सिर्फ अपना समझ रही थी मुझे, अच्छा, सिर्फ अपना समझ रही थी मुझे, जिन्दगी क्या समझ रही थी मुझे, पूरी तयारियों से आई थी, मौँच जिन्दा समझ रही थी, वाँ, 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 वा यह जवान आपके इस्तक्बाल के लिए आपके गुल्पोशी करने के लिए आए हैं पूरी तैयारियों से आई थी मौत जिंदा समझ रही थी मुझे वाह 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 वह एक शेर यह फेस्बूक में मशूर वाइस लिए सुना रहा हूं कि पर्स करने लगी तराश मेरा पर्स करने लगी तराश मेरा नर्स मुर्दा समझ रही थी मुझे पर्स करने लगी तराश मेरा नर्स मुर्दा समझ रही थी मुझे वाह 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 वो गजल का मतला समंदर उल्टा सीधा बोलता है समंदर उल्टा सीधा बोलता है सली के से तो प्यासा बोलता है समंदर उल्टा सीधा बोलता है क्या कहना सली के से तो प्यासा बोलता है वह एक मतला और है कि यहां तो उसका प्यासा बोलता है क्या कहना यहां तो उसका पैसा बोलता है वहां देखेंगे वो क्या बोलता है वाह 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 यहां तो उसका पैसा बोलता है वहां देखेंगे वहां देखेंगे वो क्या बोलता है वो रह जाता है मेफिल में अपिरा वो रह जाता है मेफिल में अपिरा जो महफिल में अकेला बोलता है, निगाहें करती रह जाती हैं हिज्जे, वो जब चेहरे से इमला बोलता है, वह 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 व क्या कहना ये मैफिल खत्म हो जाए तो देखूं बिना माइक के वो क्या बोलता है ये मैफिल खत्म हो जाए तो देखूं बिना माइक के वो क्या बोलता है झाल झाल